सतना में 16 साल की एक नाबालिक लड़की बेहोशी की हालत में निर्वस्त्र मिली है उसके शरीर पर चोट के गंभीर निशान है लड़की को फिलहाल जिलास्पताल में भरती कराया किया है मेडिकल रिपोर्ट और लड़की के बयान के बाद ही सपष्ट हो सकेगा कि उसके साथ क्या हुआ है मामला जैतवारा थाना शेतर का है जहां शनिवार दोपहर में लड़की के चचेरे भाई ने उसे निर्वस्त्र हालत में बेसुध बगीचे में पड़ा देखा जिसके बाद उसने परिजन को सूचना दी परिजन डाइल हेंडरेट की मदद से उसे कोठी के अस्पताल ले गया है जहां डॉक्टरों ने उसकी गंभीर हालत को देखते हुए सतना जिला स्पताल भीज दिया नाबालिक को जिला स्पताल के मेटरनिटी विंगल में ले जाकर उसकी जाच कराई गे उसे होश भी आ गया है उसके बयान लेने के लिए महिला पुलिस अधिकारी को बुलाया गया है बताया जा रहा है कि घटना के समय लड़की के माता पिता किसी काम से दूसरे गाउं गये थे घर पर बेटी अकेली थी दोपहर लगभग देड़ बजे चचेरा भाई बगीचे की तरफ गया तो वहां आम के पेड़ की नीचे नाबालिक बेहोशी की हालत में पड़ी मिली थी थाना प्रभारी का कहना है कि नाबालिक निर्वस्त्र तो नहीं थी लेकिन उसके कपड़े फटे थे और शरीर पर चोट के निशान भी थे फिलहाल जाच के बाद ही इस पश्ठ हो पाएगा कि नाबालिक के साथ क्या हुआ था बहुत बहुत धन्यवाद मेरा नाम स्व आती हो और आप देखते हिए विंध्या टाइम्स